हुआ है गाइस विल्कम बैक टो लाइट बोक्स मूविस आज इस वीडियो में बात करेंगे टो फाइब बेस्ट पॉलिटिकल क्राइम थ्रॉलर वेब सीरीज की जिनको हाली में रिलीस किया गया है और इस सभी सीरीज बहुत ही ज्यादा इंट्रेस्टिंग है और इन सीरीज में आपको पॉलिटिक्स की डाक साइट देखने को मिलेगी सो वीडियो को एंट तक जरूर देखना और हां लास्ट वाली सीरीज तो बिल्कुल भी मिसमत करना सो बिना किसी देरी के लेट्स टार्ट इस वीडियो हमारे लिश्टर निंबर पांच के प्लेस पे है आश्रम ये सीरीज 2020 में रिलीज हुई थी इस सीरीज में कहानी दिखाई गई है एक ढोंगी बाबा की जिसका नाम होता है काशिपूर वाले बाबा एक ऐसे भोले भाले लोगों की श्रद्धा का गलत फादर उठाके और अपने आश्रम की आड में कुछ बहुत ही घिनोने काम करता है और कुछ पॉलिटिकल पार्टीज भी इनका साथ देती है जब पम्मी नाम की लड़की के साथ भी सेम ऐसे होता है तो क्या वो इस बाबा का सच बाहर ला पाती है ये नहीं ये सब कुछ आप इस सीरीज में देखिए सीरीज के अब तक 3 सीजन आ चुके हैं इस सीरीज को आप फ्री में MX प्लेयर पर देख सकते हो सीरीज को रेडिंग मिले 7.1 आउट अफ 10 MDB पर नंबर 4 की सीरीज है महराणी सीरीज रिलीज हुई थी 2021 में इस सीरीज में स्टोरी दिखाएगी ये बिहार के चोटी से गाउं में रहने वाली रानी भारती की जिसका पती भीमा भारती बिहार का मुख्य मन्तरी होता है लेकिन एक इंसिरीज के बाद रानी भारती को जो की अनपढ़ होती है उनको ना चाहते हुए भी बिहार का मुख्य मंतरी बना दिया जाता है और फिर कैसे वो बिहार के politics में भुचाल लाती हैं ये सब कुछ आप इस सीरिस में देखिए इस सीरिस के अब तक दो सीजन आ चुके हैं सीरिस अवेलेबल है सोनी लिव एप पर सीरिस को रेडिंग मेले 7.9 आड़ ओफ 10 अमड़ीबी पर नंबर 3 की सीरिस है स्कूप ये एक क्राइम ड्रामा सीरिस है जिसमें कहाने दिखाईगे एक न्यूज रिपोर्टर जागरूती की जो कि एक जर्नलिस्ट की murder investigation कर रही होती है और इसकी लाइफ में मुसीबत तब आती है जब पुलिस इसको पकड़ लेती है उसी murder के इलजाम में और इसके बाद जागरूती की लाइफ में क्या कुछ होता है वो आप इस सीरिस में देखिए इस सीरिस को आप नेट्फिक्स पर देख सकते हो इस सीरिस को रडिंग मिले 7.7 out of 10 आमडीबी पर नंबर टू की सीरिस है दहाड ये एक crime thriller सीरिस है जिसे इस साल 2030 में रिलीज किया गया है इसके एक सीरिस की कहाने शुरू होती है एक police officer अंजली भाटी से जो एक घर में हो रहे murder investigation कर रही होती है जहाँ पर अलग अलग लड़कियों को bathroom में मार कर फैक दिया जाता है शुरू में तो उसे ये सारी investigation suicide लग रही होती है पर जैसे जैसे उसकी investigation आगे बढ़ती है उसे realize होता है कि इन सभी की पीछे एक serial killer का हाथ होता है सो आगे अंजली भाटी कैसे इस serial killer का पता लगाती है सब कुछ आप इस series में देखे इस series को आप amazon prime पर देख सकते हो series को रडिंग मिले 7.6 out of 10 mdb पर number one की series क्या ही बोलू अगर आप political thriller series के fan हो तो number one series बिलकुल भी miss मत करना जो कि है इस series में कहानी दिखाई गई है एक लड़के अर्विन शुकला की जो कि उन्वर्श्टी में पढ़ने के लिए चाता है और बहुत ही अच्छा student होता है लेकिन college में जाने के बाद वो students की गैंग के बीच में फज जाता है और उनकी politics के चक्कर में वो लोगों का murder करना शुरू कर देता है और पूरी थरह से crime की दुनिया में involved हो जाता है और आगे इसके साथ क्या कुछ होते है सब कुछ आप पी series के अंदर देखिए series को आप sony live app पर देख सकते हो series को rating मिले 7.5 out of 10 mdb per so guys I hope यह सभी series आपको पहुत ही ज्यादा पसंद आएगी और भी बहतरीन अपतर है और आप प्रूल को आप कि अखको आपको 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 आपको